Hello guys, this is Vijaykumar Rathod, welcome to my channel. आज हम जानेंगे CBSE OASIS 5.0 में हम geo tag Photos और non geo tag Photos किस तरह से अपलोड कर पाएंगे। अगर यह चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया, please do subscribe the channel. Let's dive into the video. सबसे पहले हमें यहाँ पर गूगल क्रोम ओपन कर लेना है। Next we have to search for OASIS 5.0। हमें पहली लिंक एक्सेस करने को मिलेगी। We have to click on it. मैं यहाँ पर धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूँगा हमारे प्रिंसिपल श्री जे के गोंडलिया सर का, जिन्होंने मुझे परमिशन दी यह वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए। धन्यवाद sir. Let's add the captcha. मैंने ऑलरेडी लॉगिन क्रेडेंशियल्स ऐड करके रखे हुए हैं। Let's log in into the portal. हमारा पोर्टल यहाँ पर लॉगिन हो चुका। हम देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छी तरीके से इसको सेट किया गया है। इसका जो नया लेआउट है वो बहुत ही अट्रैक्टिव है। Let's move further. अब हमें यहाँ पर अपलोड फोटो ऑप्शन सिलेक्ट करना रहेगा। Let's click on pending. यहाँ पर हमारी फाइल्स ऑलरेडी अपलोड की गई है, but we can re-upload the same for, for the usage. यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा geo tag image के तौर पर सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट इमेज हमें एक्सेस करने को मिलेगी और हमें यहाँ पर उसको 2 MB से कम साइज में अपलोड करना रहेगा, जिसके लिए मैंने ऑलरेडी ट्यूटोरियल मेरे चैनल पे शेयर कर दिया है। आप यहाँ पर आई बटन पर क्लिक करके उसको एक्सेस कर सकते हैं, और else you can access it from the description box. Next is playground photo. मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा जो भी आपकी इमेजेस है उसको आपको जेपीजी में सेव करना रहेगा। It should be in the JPG file only. Next is library photos. अगर आपकी इमेज डिस्प्ले हो रही है फिर भी आपको हर एक इमेज को अपलोड करना रहेगा। I am repeating again, you have to re-upload each and every image in the portal. Let's upload chemistry laboratory photo. Next is physics laboratory. Next is biology laboratory.
Next is toilets. Next is CWSN toilet photo. Okay, यहाँ, यहाँ पर जैसे कि हम देख पा रहे हैं फाइल साइज अगर एक एम बी या एक एम बी से ज़्यादा है तो वो एक्सेप्ट नहीं होगी। Let's, uh, compress the specific file. Let's open it into the paint. हम यहाँ पर इसको रिसाइज करेंगे। मैं यहाँ पर परसेंटेज में उसको रिसाइज करूँगा। I am setting it to 60। Okay पर क्लिक करेंगे, सेव करेंगे। हम यहाँ पर देख पा रहे हैं 742 KB की फाइल हमारी हो गई। Let's reselect the file. You can see that अब हम आसानी से उसको अपलोड कर पाएंगे। Next is math lab, next is ramp photo. हम यहाँ पर उसको री अपलोड करेंगे। I am repeating again each and every file and your video should be re-upload for the same. Let's select the computer lab photo. Let's choose the video for the same. हम यहाँ पर हर एक image और वीडियो को अपलोड करेंगे। Let's click on submit. Submit करते ही यहाँ पर हमारा डेटा सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है। You can see the output of the same. UPLOADING होने के बाद हमें यहाँ पर हमारा नेक्स्ट जो सेक्शन है फैकल्टी डिटेल्स वो एक्सेस करने को मिल रहा है। Let's click on dashboard. जैसे कि हम यहाँ पर देख पा रहे हैं हमारा जो फोटो सेक्शन UPLOADING है वो कंप्लीट हो चुका है। इस तरह से आप यहाँ पर हर एक फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरीज हैं please do comment in the comment section. हम डेफिनेटली आपकी क्वेरीज का आंसर देंगे। और इसी तरह के cbse related videos को देखने के लिए और कुछ नया सीखने के लिए हमारी चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। And stay tuned for the next video. Thank you very much.
For more technical videos, please click on subscribe button and do not forget to press the bell icon for notifications of new videos.